इदर हैना के एक जुन में बेबी वाइल्ड विस्ट को पकल दिया है और बेबी वाइल्ड विस्ट इनसे पचने के पूरी कोशिस कर रहा होता है लेकिन इनसे बचपाना ना मुम्किन है वैसा तो देखा जाए तो वाइल्ड विस्ट काफी खतरनाक होते हैं और इन की द्वारा कभी कभी बड़ी से बड़ी सिकारीयों को भी मार दिया जाता है। लेकिन इधर बेबी वैल्ड बिस्ट इन दरिंदों के बीच भस चुका है और यह हैना का जूंद इसका जिन्दा ही पीट भार देते हैं और अभी वैल्ड बिस्ट का बच्चा जिन्दा है लेकिन वहां दर्द के मारे कापी तड़प रहा है लेकिन इन दरिंदों पर इसका क कोई फ्रक नहीं परता कि यहां अभी जिन्दा है और सभी हैना का जूंड इसको नोच-नोच कर मार डालता है और यहां हमेशा के लिए इस धर्टी से दूर हो जाता है